दिवाली सभी को। और आज के दिन हम क्या है कि MUHURAT TRADING में अक्सर होता क्या है कि सब कुछ लोग जो रिटेलर्स खासकर जैसे आप और मेरे जैसे लोग हैं, वो सब इन्वेस्टिंग के पर्पज़ से आज के दिन ट्रेड करते हैं। बाकी लोग वॉल्यूम बहुत कम होता है, क्योंकि देखो होता क्या है अक्सर ऐसा ही कुछ होता है, ठीक है। इस तरह की गैप अप मिलते हैं, दो सौ, दो सौ, ढाई सौ, ढाई सौ पॉइंट्स के गैप अप मिलते हैं निफ्टी में, banknifty में। सो अब आपको करना क्या है इसमें कि आज मैं आपको अपनी तरफ से गिफ्ट देता हूँ, वो है swingtrading. swingtrading का सेटअप कैसा होना चाहिए आपका, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे एक चार्ट खोला है जी ई शिप, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखोगे swingtrading में करना एक सबसे मतलब ज़्यादातर लोग क्यों मतलब कहते हैं कि हाँ यही करना चाहिए। सबसे पहले एक तो है कि जिनके पास जिन जो मतलब जॉब पे जाते हैं उन वो तो ट्रेड ट्रेडिंग कर नहीं सकते, ठीक है। तो वो है कि अपना एक ऑर्डर, एक स्टॉप लॉस वगैरह सब लगा के छोड़ देते हैं, ठीक है। एंड दूसरा क्या होता है कि आप इसमें ना जो स्टॉप लॉस हिट हो जाते हैं, ट्रेड इंट्राडे ट्रेडिंग में नुकसान होने के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं, लीवरेज हो जाता है ज़्यादा। सो ठीक है, वो सब चीज़ें होती है। अब वो क्या है कि swingtrading में आपको वो सब नहीं देखना होता। और दूसरी सबसे बड़ा फ़ायदा जो मुझे इसमें दिखता है कि आज मार्केट का मूल माहौल बे, बेकार है, एस जी एक्स निफ्टी 200 पॉइंट नीचे खुला, ये हो गया है, फेड के रेट हो गई, ये सब कोई मैटर नहीं करता। सबसे बढ़िया यहाँ पे यही होता है swingtrading में, ठीक है। अब आप देखोगे इसका ही चार्ट है जी ई शिप का, ठीक है। अब आप, मैं सबसे पहले क्या कहता हूँ कि आपको इसमें दो मूविंग एवरेजेस यूज़ करनी चाहिए, 10 और एक 20, ठीक है। जब भी 10 20 को ऊपर की तरफ से काटता है, जैसे कि यहाँ पे ये देखो 10 सबसे पहले नीचे चल रहा था यहाँ पे, ठीक है, ये कुछ 308 के प्राइस के आसपास, ये ना इस पे इस लेवल के नीचे 10 ई में चल रहा था, ठीक है। अब क्या हुआ, जैसे ही इसने इ-, इ-, इसको यहाँ से ऊपर की तरफ काटा, कब, लगभग 7 मार्च को, ठीक है, इसने जैसे ही ऊपर से काटा, अब देखिए इसने हाई लगाया था 29 अगस्त को, सबसे हाई लगाया था जो है वो 583 का, ठीक है। तीन सौ रुपये वाला आपका साढ़े तीन सौ रुपये वाला स्टॉक अभी यहाँ पे क्या है दो सौ रुपये ऐड हो गई उसमें। और उस ऐड में देखो सबसे बड़ी खासियत क्या हुई है कि आपका जो ये 7 मार्च का जो ये कैंडल बनी है बहुत अच्छी, 7 मार्च को कैंडल बनने के बाद से देखो, देखो निफ्टी में कितनी वॉलेटिलिटी होगी अभी, ठीक है। 7 मार्च ये रहा 7, यस ये रहा 7 मार्च। 7 मार्च को हम 16,815 पे थे, ठीक है। फिर नहीं, वेट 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 वेट, शायद हाँ गलत जा रहे हैं, यस, ये रहा सात मार्च। सात मार्च को हम निफ्टी में कहाँ पे क्लोजिंग हो रही है हमारी? सोलह हज़ार छः सौ पे क्लोजिंग हो रही है हमारी निफ्टी में। क्लोजिंग कहाँ हो रही है सात मार्च को? ये देखो इस पे, यहाँ पे क्या दिख रहा है, सोलह हज़ार छः सौ पे हमारी क्लोजिंग हो रही है उस टाइम पे। एंड then हम इसके बाद ऊपर भी जाते हैं, अट्ठारह हज़ार एक सौ चौदह का हाई भी लगाते हैं, then उसके बाद फिर नीचे आते हैं और अब तक का सबसे लोएस्ट पॉइंट जो है हम वो टेस्ट करते हैं कब? तेरह जून को, ठीक है। मतलब वहाँ से तीन हज़ार पॉइंट नीचे चला गया, फिर हम वहीं पे आए, ऊपर अटक गए, फिर नीचे से ऊपर चले, then यहाँ पे हम आ गए, ठीक है। और अभी भी क्या है, अब हम फिर से ऊपर की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। तो कितनी मतलब अट्ठारह सौ, साढ़े सोलह हज़ार, फिर अट्ठारह हज़ार, अट्ठारह हज़ार से फिर हम पंद्रह हज़ार दो सौ, पंद्रह हज़ार, फिर अट्ठारह हज़ार, फिर अट्ठारह हज़ार से हम नीचे आए। कितनी वॉलेटिलिटी रही। बट क्या हुआ आपके स्टॉक में कभी कोई वॉलेटिलिटी देखी यहाँ पे? जैसे इसने यहाँ से स्विंग किया, सब डरे होंगे लेने में, नहीं लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, पर देखो जिसने लिया धैर्य, मतलब कि हाँ जिसने भाव पे यकीन किया उसने इस पे यकीन किया। पाँच सौ तिरासी के हाई चौरासी, ये उसी को मिला जिसने यकीन किया, ठीक है। सो यही होता है, मतलब कि हाँ अगर आपको swingtrading करनी है सबसे अच्छा मेथड यही है। और इसके नीचे आप ये आर एस आई ज़रूर देखना, क्योंकि आर एस आई सबसे मतलब जिसके कहते हैं ना इंडिकेटर्स का बाप है इस मार्केट में। मुझे दो ही इंडिकेटर सबसे अच्छे लगते हैं, ये मूविंग एवरेज और एक ये आर एस आई, ठीक है। इसमें क्या होता है, अगर आर एस आई ने ओवरबोट बोल दिया, जैसे कि आर एस आई ने यहाँ पे ओवरबोट बोला प्राइस को कि हाँ देखो यार मैं अब यहाँ पे बहुत चल चुका हूँ, अब मेरे बस की नहीं है, प्राइस यहाँ पे चल चुका था, अब यहीं से इसने करेक्शन दिखानी शुरू कर दी। क्या होता है ना, हमारे, हमारे जैसे भी लोग, मेरे आपके जैसे कई लोग होते हैं, वो बेचना शुरू शुरू कर देते तुरंत, ठीक है। अब यहाँ पे आर आर एस आई गया, ओवरबोट हो गया, वहाँ से फिर, फिर जब इसने करेक्शन दिखानी शुरू करी, प्राइस भी गिरना शुरू हुआ, बहुत गिरा। और कितना गिरी है प्राइस, लगभग चार सौ चौंतीस से आ गया यहाँ पे लगभग तीन सौ तक, ठीक है। यानी एक सौ चौंतीस रुपये आराम से गिर गया, ठीक है मार्केट। तो इसीलिए आर एस आई एक ten twenty E M A का मतलब मूविंग एवरेज, वीकली चार्ट और निफ्टी फाइव हंड्रेड के स्टॉक्स, ये मैंने इसमें से निकाला है, ठीक है। ये हमेशा इसमें से, इसी में से ही चुनना चाहिए, ठीक है। So thank you very much and happy Diwali once again.